Hello everyone, this is Amit Pandey, welcome to our platform Doubtnut Learn and Fun. तो कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों आज की इस क्लास की हम बात करें, आज हम एक बहुत ही प्यारा सा चैप्टर पढ़ने वाले हैं, वन शॉट करने वाले हैं, जिसका नाम है federalism. civics का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है और मेरा one of the favourite chapters में से एक है ये। तो इसका हम वन शॉट करेंगे और पूरा एक ही लेक्चर में जो है पूरा आपका ये क्लियर हो जाएगा क्या है federalism, क्या कॉन्सेप्ट क्या है इस चीज का, है ना। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो देखो, अगर मैं हमेशा बोलता हूं कि कोई भी चैप्टर शुरू करो तो उसके नाम पे जाओ, तो federalism जो शब्द है इसके एंड में आईएसएम आ रहा है, आईएसएम, है ना। तो काइंड ऑफ ये किसी आइडियोलॉजी को शो कर रहा है। मैंने हमेशा बोला है, ऐसे ही शब्द आपने और भी पढ़े होंगे, नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद, है ना, सोशलिज्म, लिबरलिज्म, कम्युनिज्म। तो ये सब क्या है भाई, ये सारे जो, अ, वर्ड्स हैं बेसिकली किसी न किसी आइडियोलॉजी को बता रहे हैं। और कोई भी आइडियोलॉजी या कोई भी विचारधारा जो होती है वो कब विचारधारा बनती है, जब कोई सेट ऑफ लोग जो होते हैं, सेट ऑफ ग्रुप्स जो होते हैं, उस चीज को मानने लगते हैं, उस चीज से इन्फ्लुएंस होते हैं, तो हम क्या बोल देते हैं, काइंड ऑफ ये विचारधारा है, है ना। जैसे हमने एक चैप्टर पढ़ा था क्लास नाइन्थ में, नाजिज्म। अब नाजिज्म क्या था, तो भाई हिटलर की जो पार्टी थी, नाजी पार्टी, उसकी जो खुद की आइडियोलॉजीज थी, उसके कुछ रूल्स थे, रेगुलेशंस थे जो सब लोग मानते थे, सब लोग उससे इन्फ्लुएंस थे, तो उसको क्या बोल दिया गया, नाजिज्म बोल दिया गया, है ना। तो ऐसी federalism भी क्या है, काइंड ऑफ एक आइडियोलॉजी है जो बहुत सारी कंट्रीज मानती है, इंक्लूडिंग इंडिया। अच्छा, इस चैप्टर को आगे पढ़ने से पहले, federalism की डेफिनेशन समझने से पहले थोड़ा सा पीछे चलते हैं। इससे पहला जो चैप्टर था पावर शेयरिंग, सत्ता का, सत्ता की साझेदारी, है ना, सत्ता का बंटवारा या फिर सत्ता की साझेदारी एक ही है। उसमें हमने क्या जाना था, उसमें हमने देखा था, एग्जाम्पल लिया था हमने श्रीलंका का और बेल्जियम का। आप वो एग्जाम्पल यहां पे भी ले सकते हो, है ना। जैसे एक तो फेडरल काइंड ऑफ गवर्नमेंट है, एक यूनिटरी गवर्नमेंट भी होती है। अब हम बात कर लेते हैं, जैसे कि हम बात करें बेल्जियम की, तो बेल्जियम ने क्या किया, बेल्जियम में उनकी जो कम्युनिटी थी, लाइक डच कम्युनिटीज जो थी, डच कम्युनिटी और फ्रेंच कम्युनिटी की हम बात करें, फ्रेंच स्पीकिंग और डच स्पीकिंग कम्युनिटी जो थी, उनके बीच में क्लैश ना हो, दोनों साथ मिलकर रहें, तो उनके गवर्नमेंट ने चार बारी क्या किया, चार बारी कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड किया। और जब चार बारी अमेंड किया तो उन्होंने एक कैसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को सेट किया कि सेंटर में सेंट्रल गवर्नमेंट होगी, स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट होगी, और उनकी कम्युनिटी गवर्नमेंट भी होगी जो कम्युनिटी से रिलेटेड जो भी मैटर्स हैं वो देखेगी, प्लस उनकी जो कैपिटल है ब्रुसेल्स, वहां पर अलग गवर्नमेंट होगी। और सबको जो है यहां पर, अ, जो डच स्पीकिंग और जो फ्रेंच स्पीकिंग, इन सबको जो है बराबर बराबर क्या दिया, यहां पर राइट्स दिए, सीट्स मिली। तो यहां पर हमने क्या देखा बेसिकली कि यहां पर हमने जो है काइंड ऑफ एक समझदारी देखी थी बेल्जियम की। लेकिन वही हम बात करें श्रीलंका में, तो श्रीलंका में ऐसा नहीं हुआ। श्रीलंका में जो सिंहला स्पीकिंग जो पॉपुलेशन थी उनको ही राइट्स मिले, सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसका ही कंट्रोल था, तो वहां पे क्या हो गया, वहां पे क्लैश हो गया भाई, है ना, और वहां पे काइंड ऑफ एक सिविल वॉर हो जाता है। तो वहां से हमने बहुत कुछ सीखा। अच्छा, अब उसका एक काइंड ऑफ एक, एक पार्ट जो है उस चैप्टर का, जैसे हमने पढ़ा था ना टाइप्स ऑफ पावर, तो भाई एक वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर था, एक हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर था। तो वर्टिकल की हम बात करें तो वर्टिकल में क्या था, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसकी पावर्स अलग है, स्टेट गवर्नमेंट की पावर्स अलग है, है ना। और कोई किसी के बीच में क्या नहीं करता, इंटरफेयर नहीं करता। यानी कि ये कोई एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जहां पर सेंटर जो होती है वो पावर शेयर कर रही होती है किससे, स्टेट गवर्नमेंट के साथ में। तो ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम federal structure form of government बोल देते हैं, फेडरल गवर्नमेंट बोल देते हैं। जैसे हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में क्या है भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट में कौन है, बीजेपी है, मोदी साहब है, और स्टेट में स्टेट गवर्नमेंट है, और स्टेट्स की पावर अलग है और सेंट्रल की पावर अलग से अलग है। और ये सारी जो चीजें कहां दे रखी है, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दे रखी है, किसकी पावर कितने पास है, किसका जुरिडिक्शन कितना है, वो सब दे रखा है, है ना। तो I hope आपको वो चैप्टर जो है क्लियर हो गया होगा। पिछला वाला चैप्टर थोड़ा सा कनेक्ट करना, अगर आपने वो नहीं पढ़ा है तो पहले वो पढ़ लो, उसका भी वन शॉट बनाया मैंने, तो इसके बाद ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। तो इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं, अंदर थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे कि होता क्या है federalism, ठीक है। चलिए तो देखो आगे बढ़ते हैं। तो यहां पर आप देखोगे थोड़ा सा, तो यहां पे भी मैंने बात की है पिछले चैप्टर की, ठीक है ना, बेल्जियम और श्रीलंका की। अच्छा, एक वहां पर हम बात करें श्रीलंका में, तो श्रीलंका में किस किस काइंड ऑफ गवर्नमेंट थी, कौन सी गवर्नमेंट थी श्रीलंका की हम बात करें तो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी वहां पर। तो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है जहां पर जो सेंट्रल होता है वो स्ट्रांग होता है, या तो वहां पे कोई स्टेट गवर्नमेंट नहीं होगी, सेंट्रल के पास ही सारी ताकतें होंगी, या फिर अगर स्टेट गवर्नमेंट होगी तो उनके पास कोई पावर्स नहीं होंगी, स्टेट गवर्नमेंट सेंटर के अंडर में जो है काम कर रही होंगी। तो ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को हम यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बोल देते हैं। लेकिन ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या काम करती है ज्यादा दिनों तक, या फिर ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो होती है बेसिकली वहां पर जो लोग होते हैं उनके राइट्स नहीं मिल पाते। वहां पर होता है ना कि एक डेमोक्रेसी में सब डेमोक्रेसी का एक जो मेन फीचर होता है वो यही होता है कि भाई पावर शेयरिंग का, कि हर सेगमेंट से लोग आते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट के डिसीजन टेकिंग में, हर चीज में जो है पार्टिसिपेशन होता है आम जनता का। लेकिन ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में जहां सेंटर के पास ही सब ताकत है, ताकत जो है यहां पर डिवाइड नहीं हो रही है, इसका डिसेंट्रलाइजेशन नहीं हो रहा है, तो एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट काफी जो है डेंजरस होती है किसी भी कंट्री के लिए, है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा जानते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे सबसे पहले काइंड ऑफ एक डेफिनेशन दे रखी है, तो देखो यहाँ पर पढ़ो डेफिनेशन। तो federalism is a system of government in which the powers is divided between a central authority and the various constituent unit of the country. अब यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट नहीं दे रखा, ये बहुत ब्रॉडर डेफिनेशन है बेसिकली, है ना। आप देखोगे कि federalism एक ऐसा सिस्टम है गवर्नमेंट का जहां पर क्या होता है भाई, जहां पर पावर्स डिवाइड हो रही है, पावर जो है, पावर्स जो है वो डिवाइड हो रही है किसके बीच में, सेंट्रल गवर्नमेंट अथॉरिटी के बीच में, यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो सेंट्रल सेंटर पे जो है पूरे देश को गवर्न कर रही है। और दूसरा यहां पर बात हो रही है कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स की। अब जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स जो है इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है ना, मतलब किसी एक के हाथ में है ही नहीं, स्टेट के पास अलग ताकत है, अलग अलग यूनिट्स बना दी है, अलग अलग इंस्टीट्यूशन बना दिए हैं, जैसे इलेक्शन कमीशन उसके पास अलग ताकत है, ह्यूमन राइट्स कमीशन उसके पास अलग पावर्स है, सीएजी की हम बात करें उसके पास अलग ऑडिटर ऑडिट जनरल की उसके पास अलग पावर्स है। तो अलग अलग यहां पर यूनिट, यहां पर होता क्या है बेसिकली, जब पावर्स डिवाइडेड होती है ना तो किसी कोई किसी के बीच में जो इंटरफेयर नहीं करता, सब अपना काम करते हैं और एक दूसरे पे चेक भी रखते हैं कि भाई कोई गलत काम तो नहीं कर रहा। जैसे हम बात करें हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन की, तो उसमें हमने क्या था, उसमें लेजिस्लेचर है उसके अलग फंक्शंस है, एग्जीक्यूटिव के अलग फंक्शंस है, और यहां पर जुडिशरी के अलग फंक्शंस है, और तीनों जो अपना काम करते हैं और तीनों एक दूसरे पे चेक भी रखते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होता है बेसिकली federalism का मेन फीचर यही होता है कि पावर जो है एक के हाथ में नहीं है भाई, पावर का डिसेंट्रलाइजेशन हो चुका है।
सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में जो है पावर नहीं है। तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो क्लियर हो गई होंगी, है ना। अब यहां पर बात करें फेडरल जो गवर्नमेंट होती है उसमें टू लेवल्स होते हैं, मिनिमम, मिनिमम टू होते हैं, थ्री भी हो सकते हैं, फोर भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल बेल्जियम का अगर हम एग्जाम्पल देखें तो वहां पे फोर, फोर, चार उसमें लेवल्स में बांट दिया था उन्होंने। कम्युनिटी गवर्नमेंट अलग थी, सेंट्रल गवर्नमेंट अलग थी, स्टेट गवर्नमेंट अलग थी, और उनकी जो कैपिटल थी ब्रुसेल्स उसकी गवर्नमेंट अलग थी। तो उन्होंने चार लेवल्स में जो है डिवाइड कर दिया था, लेकिन मिनिमम तो दो तो होनी चाहिए, एक सेंट्रल और स्टेट। पहले हम इंडिया की बात करें, पहले इंडिया में भी आप बोल सकते हो काइंड ऑफ दो ही थे, और लोकल गवर्नमेंट, अ, इतना ज्यादा लोकल गवर्नमेंट थी पर इतना ज्यादा वो है, इतना ज्यादा पावर्स नहीं थी लोकल गवर्नमेंट के पास। इनके जो इलेक्शंस थे वो भी स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर ही डिपेंड करता था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, एक अमेंडमेंट हुआ, आप बताना कमेंट सेक्शन में, एक, अ, क्वेश्चन पूछ रहा हूं, होमवर्क वाला क्वेश्चन है कि कौन सा अमेंडमेंट हुआ था उसके बाद यहां पर प्रॉपर जो है यहां पर, अ, जो लोकल गवर्नमेंट है उसको भी स्टैब्लिश किया गया, ठीक है ना। तो ये सब चीजें जो है आपको पता होनी चाहिए। So both these levels of government enjoy their powers independent of the other, मतलब दोनों जो, अ, लेवल है लाइक सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, दोनों अपनी पावर्स को एंजॉय करते हैं, और उनकी जो पावर्स हैं, उनकी जो, अ, ज्यूरिडिक्शन है वो कहां दे रखे हैं, कहां मेंशन है, तो हमारे संविधान में, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में। तो I hope आपको इतनी चीजें वो क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए की फीचर्स की बात कर लेते हैं हम कि जो एक फेडरल काइंड ऑफ गवर्नमेंट होती है इसके क्या-क्या की फीचर्स होते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल में पढ़ लेते हैं। तो यहां पर बता रहा है कि देखो यहां पर पहली बात तो क्या है, मिनिमम टू लेवल होने चाहिए, दो या दो से ज्यादा टायर जो होते हैं या फिर लेवल जो होते हैं वो होने चाहिए। यहां पे हम बात करें, अ, different tiers of government govern the same citizen. हाँ, यहां पे सबसे, अ, एक अच्छी चीज क्या है कि ऐसा नहीं है कि भाई जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो किसी कोई दूसरे सिटीजन को गवर्न कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट किसी दूसरे सिटीजन को गवर्न कर रही है। अरे भैया देखो, सेंट्रल की पावर उनके पास है, स्टेट की पावर उनके पास है। जो सेंट्रल मसले जो होते हैं जैसे लाइक इंटरनेशनल रिलेशंस हो गए, डिफेंस हो गया, ये सब क्या है भाई सेंट्रल गवर्नमेंट ही देखेगी, ये तो पूरे देश की बात होती है ना। अब ऐसा थोड़ा ना सिर्फ यूपी पे खत-, खतरा मंडरा रहा है या फिर सिर्फ बिहार पे, पूरे देश की हम बात करते हैं जब बात आती है सिक्योरिटी की, नेशनल सिक्योरिटी की जब बात आती है, तो ऐसे जो मसले होते हैं कौन देखता है, सेंट्रल देखती है। लेकिन भैया जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या फिर स्टेट गवर्नमेंट जो है, ये गवर्नमेंट तो एक ही सिटीजन्स को कर रहे हैं ना। लाइक हमने क्या किया, आपने जब वोट दिया, आप, आप तो खैर छोटे हो अभी, आपके जो पेरेंट्स ने वोट दिया होगा, तो जब जैसे फॉर एग्जांपल यूपी की बात कर लेते हैं, यूपी में बीजेपी है, सेंट्रल में भी बीजेपी है, तो आप, आपके घर वालों ने दो बार वोट किया होगा ना, एक तो स्टेट गवर्नमेंट के लिए यूपी में और दूसरा सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए। तो ये दोनों जो गवर्नमेंट है किसको गवर्न करनी है, आप ही को तो गवर्न करनी है। ऐसा तो है नहीं कि सेंट्रल गवर्नमेंट किसी और सिटीजन को गवर्न कर रही है और आप, आप स्टेट गवर्नमेंट जो है किसी और को कर रही है। सिटीजन एक ही है, है ना, गवर्नमेंट अलग अलग है। तो वही लिखा हुआ है कि यहां पर अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टायर्स होते हैं, लेकिन जो क्या करते हैं, जो सेम सिटीजन्स को गवर्न करते हैं, but each tier has its own jurisdiction. ये तो मैंने ऑलरेडी बता दिया है। टायर की बात करें मतलब स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट, इन दोनों की जो है अपने अपने अलग ज्यूरिडिक्शन होते हैं और कोई किसी के मैटर में जो है क्या नहीं करता, इंटरफेयर नहीं करता, है ना। Specific matter of legislature, taxation and administration, तो भाई जो भी पॉलिसीज वगैरह होती हैं फाइनेंस से रिलेटेड, टैक्सेशन से रिलेटेड, तो सबके पास अपने अलग अलग मैटर्स होते हैं, अपने अलग अलग पावर्स होती हैं, है ना। तो the jurisdiction of the respective levels और tiers of government are specified in constitution, ये भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जो भी ज्यूरिडिक्शन है, जो भी पावर्स है, ये कहां पर स्पेसिफाइड है, कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे।
ठीक है, चलिए, तो आई होप आपको इतना क्लियर हो गया। So the existence of the authority of each of the tier of the government is constitutionally guaranteed. मतलब यहाँ पर जो अथॉरिटी है स्टेट गवर्नमेंट की, सेंट्रल गवर्नमेंट की, वो किसके द्वारा गारंटी की जा रही है? तो भाई वो कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा जो है गारंटी किया जा रहा है, ठीक है ना। गारंटी कौन दे रहा है? कॉन्स्टिट्यूशन दे रहा है। तो भाई डरने की बात है ही नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन से बढ़ के थोड़ी ना कोई है, है ना। जितने भी ये जो एक अम्ब्रेला जो है क्या है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके नीचे सब आते हैं, कोई इसके बाहर थोड़ा आ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The fundamental provisions of the, uh, provisions of the constitution cannot be unilaterally changed by one level of the government. Such change required the consent of both the level of government. सबसे अच्छी बात क्या है कि जो फंडामेंटल प्रोविजंस हैं जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हैं, मतलब जो पावर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है वो लिखी हुई है, जो पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास लिखी हुई है, इन केस फ्यूचर कुछ चेंज आता है, सेंट्रल ज्यादा डोमिनेट करना चाह रही है, कुछ स्टेट की पावर्स लेना चाह रही है, तो भाई ऐसा नहीं है कि भाई उनके कंसेंट से हो जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के। इसके लिए क्या चाहिए होगी? मेजोरिटी चाहिए होगी, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होगी। और यहाँ पर स्टेट्स भी, जितने भी स्टेट्स हैं वो भी हाँ बोलेंगे भाई, भाई मेजोरिटी तो चाहिए होगी ना। उनकी जब मेजोरिटी होती है उसके बाद ही क्या हो सकता है, वो प्रोविजंस जो है वो चेंज हो सकते हैं, वरना तो नहीं होंगे। मतलब यहाँ पर पूरा का पूरा इनकेस अगर तुम स्टेट के बारे में कुछ बोल रहे हो, स्टेट की पावर्स लेना चाहते हो या कोई भी प्रोविजन चेंज हो रहा है, तो उसमें स्टेट का भी, स्टेट की भी वोटिंग होगी, है ना, स्टेट की भी वोटिंग होगी, इसके बाद ही जो है वो पास होगा। तो ये बहुत अच्छी बात बोली गई है, the fundamental provisions of the constitution can not be unilaterally change. मतलब ऐसा नहीं है सिर्फ यूनिलेटरली चेंज मतलब सिर्फ अकेले सेंट्रल गवर्नमेंट के कंसेंट से चेंज नहीं होगी, ठीक है ना। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसके लिए इन चेंजेस के लिए जो है दोनों जो लेवल्स हैं, लाइक सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, उन दोनों का कंसेंट चाहिए होगा। आगे बात कर लेते हैं, चलिए और क्या है भाई। <clears throat> हाँ, अब यहाँ पे जो हमारी जुडिशरी है, कोर्ट की बात हो रही है, कोर्ट मतलब हमारी जुडिशरी जो है उसके पास पावर्स है ना, तो courts have the powers to interpret the constitution and the powers of the different level of the government. अब यहाँ पर जो कोर्ट्स है, बेसिकली कोर्ट्स का काम क्या होता है, जुडिशरी का काम क्या होता है, एक तो जुडिशरी का काम है कि भाई कोई भी अगर कॉन्स्टिट्यूशन में जो भी नियम कानून लिखे उनको तोड़ता है तो उसको क्या करता है, वो सजा देता है। लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने का काम जो है, मतलब जैसा होता है ना आई सी you in court, तो ये कहीं ना कहीं जब कोर्ट में जो डिसीजंस वगैरह होते हैं, जो फाइनल उनका जो, जो भी आता है उनका डिसीजन आता है, बाकी उसमें काफी टाइम लगता है, लेकिन फिर भी जाए एक ना एक उम्मीद रहती है, है ना। तो यहाँ पे कोर्ट का काम कर, कोर्ट के बहुत सारे काम होते हैं, जुडिशरी के बहुत सारे काम होते हैं। उनमें से एक काम होता है कि भाई जो भी सेंट्रल और स्टेट के बीच में जो भी क्लैश हो रहा है तो उसको इंटरप्रिटेट करना। कभी कभी आपने देखा होगा कि कोई भी अगर जो लॉज वगैरह होते हैं उनका गलत इंटरप्रिटेशन हो जाता है, टाइम टू टाइम हमारे सुप्रीम कोर्ट है और हाई कोर्ट जो है वो टाइम टू टाइम इंटरप्रिटेशन देता रहता है, सही इंटरप्रिटेशन क्या होगा। और इनकेस अगर जब कोई भी मसला होता है किसके बीच में, स्टेट गवर्नमेंट के बीच में और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में, तो यहाँ पर जो जुडिशरी है यानी कि हमारा जो कोर्ट है वो भी इंटरफेयर कर सकता है, है ना, राइट है। जुडिशरी के पास काफी ज्यादा ताकत है। The highest court act as an umpire, है ना, लाइक जो एम्पायर होता है ना मैच में, एम्पायर क्या करता है, एम्पायर का काम होता है डिसीजन देने का। तो यहाँ पर जो हमारा जुडिशरी है वो काइंड ऑफ एक एम्पायर की तरह एक्ट करता है। The highest court act as, uh, as an umpire if dispute arises between the different level of government in the exercise of the respective power. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अब बात कर लेते हैं रेवेन्यू के सोर्सेज की। तो देखो रेवेन्यू के जो सोर्सेज हैं, अब भाई बिना पैसे के तो चलता नहीं है ना। अब स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बिना पैसे के नहीं चलती, सेंट्रल गवर्नमेंट भी बिना पैसे के नहीं चल सकती। और ये पैसा कहां से आता है? हम लोगों से आता है, जो हम टैक्स पे करते हैं। अब यहाँ पे मेन सवाल ये आता है कि भैया अब रेवेन्यू को लेके क्या होगा? तो जैसे कि मैंने बोला कि भाई कॉन्स्टिट्यूशन ने सब कुछ स्पेसिफाई कर रखा है, है ना। तो यहां पर जो रेवेन्यू के सोर्सेज हैं स्टेट के लिए, राज्य सरकार के लिए, वो अलग स्पेसिफाई हैं, और जो सेंट्रल सेंटर के लिए हैं वो अलग स्पेसिफाई हैं। जैसे हम बात करें लिकर, लिकर की हम बात करें, शराब की हम बात करें, तो इसमें जो भी इससे पैसा आता है टैक्स का, वो किसके पास जाता है? वो जाता है स्टेट गवर्नमेंट के पास, ठीक है ना। जो टैक्स, टैक्स वगैरह जो होते हैं बेसिकली, जो मेन मेन जो टैक्स होते हैं, फाइनेंस रिलेटेड जो चीजें होती है, वो किसके पास जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, ठीक है ना। तो ये सारी जो चीजें हैं बेसिकली वो स्पेसिफाइड है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। देखो वही लिखा हुआ है, sources of revenue for each level of government are clearly specified to the ensure the financial autonomy. अब भाई बिना पैसे के कुछ भी नहीं है, तुम कितनी ताकत दे दो, अगर वो फाइनेंशियली, अगर वो फाइनेंशियली स्टेबल नहीं है वो, है ना, फाइनेंशियली फुली नहीं है वो, तो उसका कुछ फायदा है ही नहीं, है ना। तुम कितनी पावर दे दो भाई, पैसे का सोर्सेज भी तो होनी चाहिए ना, रेवेन्यू के सोर्सेज की स्टेट गवर्नमेंट अपने स्टेट को चलाएगी कैसे बिना पैसे के। अच्छा, अब यहां पे बात कर लेते हैं, जो फेडरल सिस्टम जो होता है ना, ये जो है काइंड ऑफ डुअल ऑब्जेक्टिव पे चलता है। फेडरल सिस्टम की हम बात करें, है ना, to safeguard and promote the unity of the country. पहली बात तो इससे क्या होती है, हमारी कंट्री की जो यूनिटी है वो प्रमोट होती है भाई, है ना, सारा जो देश है वो मिलकर रहता है। और यहां पर सबसे बड़ी बड़ी बात क्या है ना फेडरल सिस्टम की, कि यहां पर ट्रस्ट वाला सीन हो जाता है कि स्टेट को सेंट्रल पर ट्रस्ट करना पड़ेगा और सेंट्रल को स्टेट पर ट्रस्ट करना पड़ेगा। कई बार क्या होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट जो होता है कई सारी चीजों के लिए इनके पास फंड के इश्यूज आते हैं, तो यहाँ पर सेंट्रल से जो है ये पैसा मांग, मांगते हैं और सेंट्रल देता भी है। तो यहाँ पे काइंड ऑफ ट्रस्ट का खेल है। इससे क्या रहता है, हमारी कंट्री में यूनिटी रहती है। और अभी तक अब हम कहें तो अभी तक बिल्कुल सब कुछ सही चल रहा है, है ना। तो कहीं ना कहीं हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है कहीं ना कहीं बहुत स्ट्रांग है भाई। पता नहीं कितने कॉन्स्टिट्यूशन आए, कितने कॉन्स्टिट्यूशन बन के चले भी गए। अगर हम बात करें नेपाल की, नेपाल में देख लो, है ना, 2015 में आया उनका नया कॉन्स्टिट्यूशन, कितनी बारी चेंज हुआ उनका, लेकिन हमारे इंडिया में वही कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा है जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर ने बनाया था। तो कुछ ना कुछ तो बात है, है ना। चलिए तो आगे बात कर लेते हैं, while at the same time accommodate regional diversity, mutual trust and agreement to live together, है ना। एक काइंड ऑफ क्या होता है यहाँ पर, जब जैसे मान के चलो यहाँ पर सबसे बड़ा काम क्या होता है फेडरल सिस्टम का, एकोमोडेट करना, है ना। जो रीजनल डाइवर्सिटी है उसको हम सेलिब्रेट करते हैं। आप देखोगे ना, अब देखो हर लेवल पर हमने पावर्स को डिवाइड कर रखा है, सेंट्रल लेवल पर अलग है, स्टेट लेवल पर अलग है। हमारे जो सांसद हैं वो हर रिलीजन के मिल जाएंगे आपको, हिंदू, मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियंस। अगर हम लोकल लेवल की भी बात करें तो लोकल लेवल पर भी वन थर्ड जो सीट्स हैं वो जो फीमेल्स हैं उनके लिए रिजर्व्ड है। जो दलित्स हैं, S C, S T, OBC जो है, शेड्यूल कास्ट में जो आते हैं उनके लिए अलग सीट्स रिजर्व हैं। तो यहां पर बेसिकली कैसे ऐसे स्ट्रक्चर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में डिजाइन किया गया है कि हर एक तबके का इंसान जो है उसमें पार्टिसिपेट करे, कोई पीछे ना रह जाए, है ना। इतने भी पीछे लोग थे, फॉर एग्जाम्पल फीमेल्स के साथ हम बात करें, है ना, फीमेल्स की हम बात करें, महिलाओं की हम बात करें, इनको काफी दबाया गया है, इनका काफी एक्सप्लॉयटेशन हुआ। अगर आप पास्ट में देखोगे तो दलित्स का बहुत ज्यादा हुआ है। तो इनको मेन स्ट्रीम सोसाइटी में कैसे जोड़ा जाए, उसके लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने कई सारे स्टेप्स लिए हैं। तो यहाँ पर डाइवर्सिटी को भी यहाँ पर एक्सप्लोर करता है। जैसे आप नॉर्थ ईस्ट में जाओगे तो उनके, उनके जो कल्चर्स हैं अलग है और उन कल्चर्स को कॉन्स्टिट्यूशन ने सेलिब्रेट भी किया है। तो आप देखोगे वहां पर अलग फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट बन जाती है, है ना, क्योंकि हम उनके, उनके जो ट्राइब्स हैं, उनकी जो कम्युनिटीज हैं, उनको रेस्पेक्ट करते हैं, डाइवर्सिटी की बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। और यही रीजन है कि हमारे देश में कभी भी इतना बड़ा कोई सिविल वॉर काइंड ऑफ नहीं हुआ है कभी, ठीक है ना। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब बात कर लेते हैं देखो टाइप्स ऑफ federalism की, और ये बहुत जरूरी है। एक तो देखो दो तरह के federalism होते हैं। अब जैसे हम बात करें federalism की, तो यूएसए में भी federalism है, यूएसए में federalism है भाई, हम बोलते हैं ना United States of America, USA. लेकिन यूएसए में जो federalism है वो इंडिया में नहीं है। लेकिन इंडिया भी एक काइंड ऑफ फेडरल स्ट्रक्चर है भाई, इंडिया में भी तो स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट है ना। तो यूएसए का जो federalism है, इंडिया का federalism है, अलग कैसे है, ये मेन क्वेश्चन आता है, है ना। तो देखो पहला है कमिंग टुगेदर। क्या है भाई? कमिंग टुगेदर। अब यहां पे क्या होता है भाई, यहां पर होता यह है कि जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स होती हैं, फॉर एग्जांपल मैं अमेरिका की बात करूं, अमेरिका का सीन अलग है बिल्कुल। हम क्या बोलते हैं USA, United States of America, यानी कि यहां पर क्या है, जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी, टेक्सास हो गई, कैलिफोर्निया हो गया भाई, शायद अर्जेंटीना भी अमेरिका में आता है, I don't know, हाँ शायद अर्जेंटीना भी आता है उधर ही। तो हम उसकी बात करें, हम वेस्ट इंडीज भी शायद नीचे साउथ अमेरिका का पार्ट है, तो हम इनकी सब बात करें तो भैया ये जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है, तो ये पहले क्या था, पहले एक इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी, है ना, और इन सबने मिलकर कि भाई आ, हमारी ताकत कम है, हमारी ताकत कम है, होता है ना कि भाई एक लकड़ी है पतली सी, उसको तुम आसानी से तोड़ सकते हो, लेकिन अगर वैसी तोड़ तोड़ के आप सबको गट्ठा बना लोगे तो नहीं तोड़ पाओगे। क्यों? क्योंकि वो सारी लड़कियां लकड़ियां मिल चुकी हैं। तो बेसिकली अपने आप को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे, इन्होंने मिलकर क्या बना लिया, यूएसए बना लिया, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब यहां पर क्या यूएसए में, यूएसए में थोड़ा अलग सिस्टम है। यूएसए में के जो सिटीजन है उनके पास डुअल सिटीजनशिप होती है। एक तो स्टेट में रह रहे हैं वो, जैसा कोई टेक्सास में रह रहा है तो उसके पास टेक्सास की अलग सिटीजनशिप होगी, प्लस उसके पास यूएसए की अलग सिटीजनशिप होगी। लेकिन ये कॉन्सेप्ट इंडिया में तो नहीं चलता। आप ये बोल सकते हो आप यूपी से हो, आप बिहार से हो, आप राजस्थान से हो, ठीक है, लेकिन आपका आपका कोई अलग ऐसा नहीं है कि आप भाई यूपी से हो तो आपका कोई, आप बोल सकते हो आपका कोई अलग सिटीजनशिप अलग होगी, यूपी की सिटीजनशिप अलग है और इंडिया की सिटीजनशिप अलग है। तो यहां पे बेसिकली जो इंडिपेंडेंट स्टेट थी ये मिलकर आती हैं और ये साथ में मिलकर क्या बनाती हैं, एक काइंड ऑफ फेडरल बना लेती हैं, है ना। तो इसे हम क्या बोल देते हैं, इसे हम बोल देते हैं कमिंग टुगेदर, मतलब सबने साथ में मिलकर क्या किया, जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स थी इन्होंने साथ में मिलकर क्या बनाया है, एक पूरे कंट्री को फॉर्म किया है। तो इसका परफेक्ट मेरे हिसाब से उदाहरण यही होगा यूएसए, उसके अलावा स्विट्जरलैंड भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है। तो पढ़ लेते हैं independent states coming together on their own to form a bigger unit, है ना, छोटी छोटी यूनिट्स है।
छोटी छोटी यूनिट्स हैं वो कमजोर होंगी, ऑब्वियसली बात है, काफी वीक होंगी। अब वो सब जब साथ में मिल जाएंगी तो ये क्या फॉर्म कर लेंगे, फेडरल स्ट्रक्चर फॉर्म कर लेंगे। तो देखो यहाँ पर bigger unit so that the pooling sovereignty and retaining the identity they can increase their security. मतलब काइंड ऑफ एक सिक्योरिटी कंसर्न भी होता है भाई, जब साथ में मिलकर करेंगे काम तो हम ऑब्वियसली बात है हम स्ट्रांग हो जाएंगे। अब जो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, इनके कोई फ्यूचर में वॉर होता है तो सब एक हो जाते हैं। वैसे हम बात करें कि जितने भी स्टेट्स हैं यूएसए में, उनका खुद का अलग कॉन्स्टिट्यूशन है, समझ में आया ना। यूएसए में जो स्टेट्स है उनका खुद अलग कॉन्स्टिट्यूशन है, उनके सिटीजन, जो सिटीजन्स है उनके पास सिटीजनशिप भी अलग है, लेकिन फिर भी क्या बोला जाता है, यूएसए बोला जाता है, वो है एक ही यूएसए बेसिकली, है ना, कमिंग टुगेदर। तो बेसिकली ठीक है, चलिए तो I hope इतना क्लियर हो गया। So all the constituent states usually have the equal powers and are strong by the federal. तो बेसिकली क्या होता है यहाँ पर, और यहाँ पर ये जो काइंड ऑफ फेडरल जो है ना, यहाँ पर स्टेट ज्यादा पावरफुल होती है। कल को अमेरिका की कोई भी स्टेट जो होती है वो शायद अगर बोले कि हमें अमेरिका से अलग होना है, वो अलग हो सकते हैं, आसानी से हो सकते हैं। अब तो शायद ये रूल्स बंद हो गया है, शायद पहले था ये, अब शायद अमेंड कर दिया गया है इसको भी, अब नहीं हो सकता शायद, लेकिन पहले था ऐसा कि अगर इनकेस अगर कोई स्टेट जो है अगर अमेरिका से अलग होना चाहती है तो वो अलग हो सकती है कल को। तो यहाँ पे स्टेट जो है ज्यादा पावरफुल है। लेकिन हम इंडिया की बात करें, इंडिया में सिस्टम नहीं है ना। इंडिया में देखो है तो kind of federal structure, quasi federal बोलते हैं बेसिकली इंडिया को हम, है ना, क्वासी फेडरल, अर्धसंघी बोलते हैं बेसिकली। क्यों? क्योंकि इंडिया में देखो स्टेट के पास अलग पावर्स है, सेंट्रल के पास अलग अलग पावर्स हैं, बट स्टिल सेंट्रल के पास जो है ज्यादा पावर है, है ना। अगर हम कंपेयर करें स्टेट को, कल को ऐसा नहीं है कि यूपी वाले बोलने लगे हमें जो है इंडिया से अलग होना है तो अलग हो जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, है ना। तो इसको हम क्या बोल देते हैं, उसको हम बोलते थे होल्डिंग टुगेदर, है ना। अब यहां पर क्या भाई, जो एक बड़ा कंट्री है, है ना, जो बड़ा कंट्री है वो क्या करता है, एक यहां पर कोई इंडिपेंडेंट स्टेट्स नहीं है। जैसे हम इंडिया की बात करें, इंडिया जब इंडिपेंडेंट हुआ था तो बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स थे, और जो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जिन्हें हम इंडिया का ऑटोमन बिस्मार्क, इंडिया का हाँ ऑटोमन बिस्मार्क बोलते हैं, इंडिया का ऑटोमन बिस्मार्क। हमें मेरे को नहीं पता, मेरे को काफी गलत लगता है ये, अरे भाई वो अलग थे, ये अलग है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया, बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स से उनको जोड़कर क्या बनाया, इंडिया का फॉर्म किया, वरना कैसे इंडिया बन, बन रहा था। तो भाई यहां पर कोई भी इंडिपेंडेंट स्टेट नहीं था, जो पूरा कंट्री एज अ होल, इसको हमने क्या किया, इसको हमने डिवाइड कर दिया है, तभी तो बोला गया होल्डिंग टुगेदर, मतलब यहां पर कोई इंडिपेंडेंट स्टेट्स नहीं है। A large country divide to decide to divide its power between the constituent states and the national government. Basically यहां पर क्या होता है कि एक बहुत बड़ा कंट्री है जिसने क्या डिसाइड किया है, अपनी पावर्स को डिवाइड करने का सोचा है यहां पर, और पावर कैसे डिवाइड होंगी, सेंट्रल में, मतलब पूरी कंट्री की एक सेंट्रल गवर्नमेंट होगी और कंट्री के अंदर बहुत सारे जो स्टेट्स हैं उनकी अलग गवर्नमेंट होगी, बात खत्म। यहां पर ऐसा नहीं है कि हर कंट्री हर स्टेट का अलग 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 सिटीजनशिप है, यहाँ की अलग अलग कॉन्स्टिट्यूशन है। कंट्री का एक कॉन्स्टिट्यूशन होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट जो होगी पूरे कंट्री को गवर्न करेगी और स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट जो होगी वो पूरे स्टेट को गवर्न करेगी। सिंपल है, ठीक है ना। चलिए, तो इसका जो परफेक्ट एग्जांपल है वो इंडिया है, बाकी स्पेन और बेल्जियम भी इसकी एग्जांपल है, ठीक है ना।
आगे बात कर लेते हैं। अच्छा, what makes India federal country? तो इंडिया को क्या चीजें जो है फेडरल बनाती है? तो अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ोगे ना तो इंडिया में कहीं भी फेडरल, जो कॉन्स्टिट्यूशन में हमारी कहीं भी फेडरल जो शब्द है इसका यूज नहीं किया है। फेडरल में, अ, हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में फेडरल का यूज ही नहीं हुआ है, but still we are federal country. Why? क्योंकि हमारा स्ट्रक्चर ही ऐसा है जो लगता है कि हाँ ये फेडरल ही है। ऐसे ही स्ट्रक्चर को हम फेडरल बोलते हैं, लेकिन क्वासी फेडरल बोलते हैं, बिल्कुल फेडरल तो नहीं बोल सकते। अगर आपको बिल्कुल फेडरल बोलना होगा तो यहाँ पर स्टेट के पास पावर और, और, और सेंट्रल के पास पावर इक्वल होंगे, लेकिन इंडिया में तो ऐसा नहीं है ना, इंडिया में सेंट्रल के पास ज्यादा पावर्स है अगर आप कंपेयर करोगे तो। तो हम इंडिया को क्या बोल देते हैं, क्वासी फेडरल बोल देते हैं, ठीक है। चलिए तो देखो, देखो India has emerged as an independent nation after painful and bloody partition. भाई बहुत लोगों ने अपनी जान गंवाई, उसके बाद जो है काइंड ऑफ पार्टीशन हुआ हमारा और पाकिस्तान निकला उसमें से, और फाइनली हमें आजादी मिल जाती है। Soon after independence several princely states became a part of country. तो भाई यहाँ पे हुआ क्या बेसिकली, आप इंडिपेंडेंस के बाद, इंडिपेंडेंस के बाद हुआ क्या, जो बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स हैं, बहुत सारे जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो क्या बन जाते हैं कंट्री का, बेसिकली आप बोल सकते हो हमारा जो कंट्री का पार्ट बन जाते हैं। बहुत सारे प्रिंसली स्टेट्स थे वो क्या बन जाते हैं, कंट्री का पार्ट बन जाते हैं। The constituent declared India as an as a union of state. और हम, हमने क्या डिक्लेयर किया, हम क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में क्या लिखा हुआ है, India as a union of states. हमने क्या किया, स्टेट्स का यूनियन बना लिया और उसको हम क्या बोल देते हैं, इंडिया बोल देते हैं। समझ में आ गया ना। <clears throat> तो यहां पर ये ऑलरेडी स्टोरी मैंने आपको बता दी है। Although it did not use the word federation, the Indian Union is based on the principle of federation. मतलब ये भी ऑलरेडी मैंने बता दिया आपको कि देखो फेडरल शब्द का इस्तेमाल तो नहीं हुआ, लेकिन फिर भी जो प्रिंसिपल्स हैं वो हम कौन से फॉलो कर रहे हैं, federalism वाले, federalism आइडियोलॉजी के ही फॉलो कर रहे हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखो the constitution originally provided for a two tier of system, जैसा हम बात करें, है ना, और दो थर्ड टायर जो था वो added in the form of panchayat and municipalities. और हाँ, ये ऐसा नहीं था इसके पहले थर्ड टायर नहीं था, उसके पास कोई पावर्स नहीं थी। इलेक्शन हो रहे हैं तो हो रहे हैं, मतलब अब क्या आप डेफिनेट पीरियड हर पांच साल बाद इलेक्शन होते हैं, है ना। पहले वो नहीं था स्टेट इलेक्शन कमीशन, अब स्टेट इलेक्शन कमीशन जो होता है आप इनको कंडक्ट भी करवाता है हर पांच साल बाद, ठीक है ना। These different tiers enjoy the separate jurisdiction, इनके पास अलग अलग ताकत है, जुरिडिक्शन है इनके पास। Constitution clearly provided a threefold distribution of legislative powers between the union government and the state government. Powers जो है दोनों के, लेजिस्लेटिव पावर की हम बात करें, मतलब जो कानून बनाने के, लॉज बनाने के जो पावर्स हैं वो डिवाइडेड है दोनों के बीच में, यूनियन के बीच में हमारे और स्टेट के बीच में, ठीक है। तो ऐसी जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन हमारी एक लिस्ट दी गई है, थोड़ा सा देखोगे आप, हाँ, तो ये लिस्ट हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में दे रखी है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। तो हम बात करें, हाँ, ये वाला जो आप जो स्लाइड्स है ना, ये इग्नोर कर सकते हो, ये give special status to Jammu and Kashmir, ये तो हमने ऑलरेडी बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि ये हमने पूरा जो हमारा इंडिया जो है, ये पूरा जो इंडिया आपको दिख रहा है, है ना, अब जो स्पेशल स्टेटस था जम्मू कश्मीर का वो अब नहीं रहा, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ तो यहाँ पर बेसिकली वही बात हो रही है। देखो autonomy over the internal administration of the state और many provisions of the Indian constitution are not applicable to the state without the approval of the state assembly. Indian Indians who are not permanent resident of the state can not buy land और हाउस। तो देखो ये सारा जो चीज़ें आपको नहीं माननी है बेसिकली, है ना, क्योंकि ये अब ये सारी चीज़ें हट चुकी हैं, सेक्शन थ्री सिक्स सेवेंटी हट चुका है। तो ये पहले था, थोड़ा नॉलेज के लिए देख लो, पहले क्या था भाई, पहले आप जो है जम्मू कश्मीर में कोई भी उनको एक स्पेशल पावर्स दे रखी थी ना, तो उनकी, उनके कॉन्स्टिट्यूशन, उनका अलग कॉन्स्टिट्यूशन था जम्मू कश्मीर का, है ना, और उसमें इलेक्शंस भी वगैरह अलग हो रहे हैं, और प्लस उनके पास पावर्स भी अलग थी, और कोई भी बाहर का इंसान जो आउटसाइडर जो है वहाँ पे लैंड परचेज नहीं कर सकता। लेकिन अब बीजेपी गवर्नमेंट ने इसको हटा दिया, तो इसको अब नहीं पढ़ते नेट, लेकिन हाँ पता होना चाहिए आपको इसके बारे में। Uh, these area which are too small to become uh, an independent state but which could not be merged uh, with any of the existing. ये किसकी बात हो रही है? यूनियन स्टेट्स की बात हो रही है, यूनियन यूनियन टेरिटरीज की बात हो रही है, है ना। तो भाई ये जो एरिया जो होते हैं बेसिकली ये बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं, आप इसमें स्टेट्स तो बोल ही नहीं सकते, लेकिन फिर भी जो है इनकी एक स्पेशल इनकी आप बोल सकते हैं, जैसे हम दिल्ली की बात करें, दिल्ली भाई कैपिटल हमारी, चंडीगढ़ हो गया, आठ है ना यूनियन स्टेट। जैसे हम आज के टाइम पर देखें ये जो लद्दाख जो है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर अभी भी उसको स्टेटस चेंज नहीं हुआ बेसिकली, तो ये भी यूनियन टेरिटरी बन चुकी है सेंट्रल। और इनकी जो यूनियन टेरिटरीज की हम बात करें तो यहाँ पर उनका जो मेन कंट्रोल किसके हाथ में होता है? सेंट्रल के हाथ में, यूनियन के हाथ में होता है, है ना। चलिए, the central government has special power in running this area. तो जैसे हम बात करें इन एरियाज को चलाने में सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जो है मेन स्पेशल पावर्स होते हैं। दमन एंड दीव हो गया, ठीक है। चलिए, sharing of power between the union government and the state government is basic to the structure of the constitution. ये हमने कॉन्स्टिट्यूशन में ऑलरेडी लिखा हुआ है। It is not easy to make any changes to this power sharing arrangement. The parliament can not own its own change arrangement. Any change it has to be first pass by both the house of. Basically बात हो रही है यहाँ पर कि इनकेस अगर कुछ चेंज करना होता है, ये जो लिस्ट है यूनियन लिस्ट जिसमें यूनियन वाले मैटर है, स्टेट लिस्ट जिसमें स्टेट वाले मैटर है, और ये concurrent list. Concurrent list basically क्या होती है, इसमें जो है बोथ यानी कि स्टेट और सेंट्रल दोनों ही यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं। लेकिन हाँ, इनकेस अगर क्लैश हो जाता है दोनों के बीच में तो किसकी बात मानी जाएगी? सेंट्रल गवर्नमेंट की, ठीक है ना। और एक होता है रेजिडुअल लिस्ट, इसमें क्या होता है बेसिकली जो मैटर्स जो पहले लिखे नहीं है, क्योंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन मेकर जो थे ना ये काफी फ्यूचरिस्टिक थे बेसिकली, उन्होंने देख लिया था कि फ्यूचर में बहुत सारी चीजें ऐसी आने वाली हैं जिन पर अभी लॉज बनाए नहीं है, तो ऐसे केस में ऐसी चीजों पर कौन लॉज बनाएगा? Central government. फॉर एग्जाम्पल जिस टाइम कॉन्स्टिट्यूशन बना था इंटरनेट नहीं था, कंप्यूटर नहीं था, अब इंटरनेट है, कंप्यूटर है, साइबर सिक्योरिटी वगैरह पता नहीं तमाम चीजें आ गई, एआई वगैरह आ गई है, तो ये सब कौन देखेगा मसले? ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगी, ठीक है ना। तो देखो अगर हाँ कोई भी हमें चेंज करना है इसमें तो ऐसा नहीं होगा कि भाई हम जो है यूनिलैटरली चेंज हो जाएगा ये, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा भाई, ये काफी क्रूशियल होता है। जैसे आप कोई स्टेट के बारे में डिसीजन ले लो, पहले पहली बात तो वो किसमें पास होगा, पहली बात तो वो first pass by both the house of parliament, है ना, with the at least two third, मतलब seventy five percent, seventy five percent majority होनी चाहिए, तब जाके वो पास होगा दोनों हाउस में, लोकसभा राज्यसभा दोनों में। और राज्यसभा जो होता है वो राज्य को रिप्रेजेंट करता है, स्टेट्स को रिप्रेजेंट करता है, है ना। उसके बाद क्या होता है, then it it has to be rectified by the legislature at least half of the total state. Plus अगर स्टेट के बारे में कोई डिसीजन ले रहे हो तो वो लोकसभा राज्यसभा में के बाद जो स्टेट असेंबलीज होती हैं, विधानसभा जो होती है, है ना, उसमें भी जाएगा, उसमें भी कभी फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट मेजोरिटी होनी चाहिए। जैसे 28 स्टेट्स हैं तो 14 स्टेट्स तो बोले कम से कम 15 स्टेट्स, ठीक है ना, तो 50% से ज्यादा मेजोरिटी होनी चाहिए तब जाके जो है वो पास हो पाता है। तो ये बहुत ज्यादा टफ हो जाता है कि आप ऐसे इन प्रोविजंस को चेंज नहीं कर सकते, जो लिस्ट दे रखी है उसमें आप सिंपली ऐसे चेंज नहीं कर सकते। क्लियर हुआ? चेंज करवाना है तो काफी लंबा प्रोसीजर होता है, काफी टफ प्रोसीजर होता है। In case any dispute about the division of the power, the high court and the supreme court make decisions. और इन केस अगर कोई डिस्प्यूट होता है बेसिकली पावर्स को लेके, हो जाते हैं भाई, लड़ाइयां होती रहती हैं, डिस्प्यूट्स होते रहते हैं, तो सेंट्रल और स्टेट के बीच में अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो उसके बीच में क्या होगा भाई, ये जो हमारी, हमारा जो जुडिशरी है, जो हमारा कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट, एपेक्स जो कोर्ट बोला जाता है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, ये क्या करते हैं, ये डिसीजन देते हैं। ठीक है, ये सारी चीजें ऑलरेडी बता चुका हूं मैं। अच्छा, अब यहाँ पे मेन क्वेश्चन आता है हाउ federalism प्रैक्टिस, कैसे प्रैक्टिस किया जाता है। तो देखो, constitution provisions are necessary for success, success of the federalism, but these are not sufficient. It can be attributed to the nature of the democratic politics in our country. हाँ, तो हम बात करें, हाँ, अब जैसे बात करें federalism की हम, है ना, तो हमने बोल दिया ऐसे कि भाई पावर जो है डिवाइडेड होंगी, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे मसले होते हैं यार। जैसे हम बात करें, हमारा इंडिया जो है बहुत ज्यादा डाइवर्स नेशन है, है ना, बहुत ज्यादा जो है यहाँ पर डाइवर्स नेशन। अगर मैं इंडिया की बात करूं तो अगर इंडिया की हम बात करें तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे एक तो लिंग्विस्टिक की हम बात करें, लिंग्विस्टिक मतलब जो भाषा बोली जाती है, तो हर जगह पे जो है आपको अलग अलग भाषा देखने को मिल जाएगी हर जगह पे। तो हमारी इंडिया की हम बात करें, कोई भी हमारी स्पेसिफिक कोई राजभाषा नहीं हुआ, कोई भी एक ऑफिशियल लैंग्वेज या नेशनल लैंग्वेज नहीं है हमारी, कोई कोई एक स्पेशल रिलीजन नहीं है हमारा, क्योंकि हमारे देश में डाइवर्सिटी इतनी ज्यादा है। लेकिन फिर भी ये चीजें मैनेज कैसे हो जाती हैं, मतलब इतना हमने बोल दिया फेडरल जो है, कोई भी कंट्री को हमने फेडरल बोल दिया, लेकिन फेडरल वो तब होगी ना जब वो वहां पे प्रैक्टिस कर रही होगी, एक्चुअल में वो वहां पे चीज काम कर रही होगी। और फेडरल हमने इंडिया के हिसाब से फेडरल स्ट्रक्चर बनाया है। जैसे यूएसए की हम बात करें, यूएसए में भी फेडरल स्ट्रक्चर है कि हमने इंडिया के हिसाब से बनाया है, इंडिया के लोगों के हिसाब से बनाया है। तो यहाँ पे बेसिकली बोला जा रहा है कि यहाँ पे ऐसी प्रैक्टिस नहीं किया जाता federalism, है ना। तो देखो यहाँ पर, तो many old states have vanished and many new states have been created, area boundaries and name of the, uh, name of the state have been changed. ठीक है ना। अच्छा, in 1947 the boundaries of the seven, uh, several old states of the India were changed in the order to create new states. This was done to ensure that the people who spoke the same language lived in the same state. अब यहाँ पे जब इंडिया आजाद हुआ ना, उस टाइम पे बहुत सारी डिबेट थी। क्या डिबेट थी कि यार एक बात बताओ कि हम इंडिया में स्टेट्स को डिवाइड किस बेसिस पे करेंगे, किस बेसिस पे करेंगे। तो यहाँ पर एक मसला वो हल निकाला गया कि हम जो है स्टेट्स को दो तीन बेसिस पे करेंगे। पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा वो तो लिंग्विस्टिक बेसिस, मतलब लैंग्वेज के बेसिस पे। तो आप देखते हो जैसे साउथ में जाओगे, साउथ में तो बहुत ज्यादा वैरायटीज है। बेसिकली अगर आप केरला में जाओगे तो मलयालम बोलने को मिल जाएगी, तमिल में तमिल, तमिलनाडु में तमिल बोल, तमिल भाषा बोलने को मिल जाएगी, कन्नड़ भाषा कर्नाटका में बोलने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर ये जो डिवाइड डिवीजन जो हुआ है किस बेसिस पे हुआ है, लैंग्वेज के बेसिस में, कि भाई मेक श्योर करो कि एक स्टेट में एक ही भाषा बोलने वाले लोग रहे, क्योंकि भाषा से बहुत ज्यादा क्या होती है, काइंड ऑफ हम रिलेट कर पाते हैं, यूनिटी रहती है। जैसे होता है ना, आपके जैसे भाषा बोलने वाला कोई मिल जाता है तो आप ज्यादा रिलेट कर पाते हो। आप जैसे कहीं बाहर जाओगे यूएस वगैरह में तो इनकेस कोई हिंदी बोलता दिख गया तो ऐसा लगेगा कि आपकी फैमिली के मिल गया आपको, है ना। तो ये भाषा के बेसिस पे हुआ। दूसरा क्या हुआ भाई, दूसरा जैसे हम नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की बात करें तो वहां पर अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटीज थी, तो उसके बेसिस पे कर दिया, है ना। जैसे हम बात करें, अगर हम माउंटेनियस एरिया में जाएंगे तो वैसे पहले उत्तराखंड और और उत्तर प्रदेश एक ही था, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश एक ही था, लेकिन अब क्या भाई उत्तराखंड अलग है, तो हमने ज्योग्राफिकल बेसिस पे जो हमने अलग अलग स्टेट्स को डिवाइड कर दिया। तो यहाँ पे दो तीन क्राइटेरिया है जिसके जिसके हिसाब से जो हमने स्टेट्स को डिवाइड किया है बेसिकली, है ना। Some state were created to recognise different based on the culture, ethnicity and और ज्योग्राफी। तो ये कल्चर एथनिसिटी की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट की बात हो रही है कि आसाम का अलग कल्चर है, भाषाएं अलग है उनकी, है ना। यहाँ पर जो मले, जो मिजोरम है और जो सिक्किम है, इनकी अलग अलग जो है यहाँ पर एथनिसिटी है इनके और अलग अलग इनकी कल्चर है, तो उस बेस पे डिवाइड कर दिया, है ना। ज्योग्राफिकल एक फैक्टर भी हो जाता है, ठीक है। लैंग्वेज पॉलिसी की हम बात करें तो देखो, our country did not give the status of national language to any मतलब हमने किसी को नेशनल लैंग्वेज का स्टेटस नहीं दिया। हाँ, हमारे इंडिया में ऑफिशियल लैंग्वेज है, है ना। और आपको बताना थोड़ा सा एक, अरे तो लिखा ही हुआ है, चलो क्या ही बताओगे आप, है ना। तो हिंदी के अलावा जो इक्कीस ऑफिशियल लैंग्वेज है, शेड्यूल लैंग्वेज है, तो पूरी टोटल बाईस शेड्यूल लैंग्वेज है। मतलब ऑफिशियल लैंग्वेज का मतलब क्या होता है कि भैया जो भी, जैसे हिंदी क्या है, हिंदी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो भाई जो भी दफ्तर है उनमें क्या इस्तेमाल होगा भाई, हिंदी का इस्तेमाल हो, होएगा, है ना। तो जैसे हम बात करें तमिल की, हम बात करें, तमिल भी ऑफिशियल लैंग्वेज है, तो भाई तो तमिलनाडु में जाओगे तो वहां पर आपको तमिल में लिखा हुआ मिल जाएगा, बोर्ड्स वगैरह पे, उनके जो ऑफिशियल जो कागजात वगैरह है वहां पे वो एक उसे ऑफिशियल लैंग्वेज का राजभाषा के रूप में जो है वो यूज इस्तेमाल हो सकती है। तो ये क्यों किया गया, ताकि सबके बीच में जो है आ, मतलब टकराव ना हो किसी बात का। जैसे हिंदी को मान के चलो, लेट सपोज करो कि हमने हिंदी को नेशनल लैंग्वेज बना दिया होता तो क्या होता भाई, भाई दंगे हो जाते यार, क्लैशेस हो जाते हैं यहाँ पे, क्योंकि भाई लोग लैंग्वेज को लेके जो है, देखो लैंग्वेज सीखना कोई गलत बात नहीं है, लैंग्वेज को थोपना गलत बात है, और लैंग्वेज के बेसिस पे जो है बहुत लड़ाइयां भी हुई हैं, ठीक है ना। तो लैंग्वेज एक फैक्टर भी होता है, मैंने पढ़ाया था ना नेशनलिज्म में, language is one of the factor. France ने क्या किया था, लैंग्वेज को कि भाई दूसरी जो लैंग्वेज उन सबको हटाओ, फ्रेंच भाषा जो है सब बोलेंगे, तो लैंग्वेज भी काइंड ऑफ फैक्टर हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन इंडिया में थोड़ा ऐसा नहीं है, इंडिया में थोड़ा सीन अलग है कि हर स्टेट में अलग अलग लैंग्वेज है, उनकी जो है सरकार ने और कॉन्स्टिट्यूशन ने जो है रेस्पेक्ट की है, states to have their own official language, ठीक है। चलिए, the leaders of the leaders of country adopted a very cautious attitude in separating the use of Hindi. According to the constitution, the use of English for the official purpose was to stop in 1965. मतलब है, जैसे हम बात करें इंग्लिश की बात करें, है ना, तो ये ऑफिशियल पर्पस के लिए जो है यहाँ पर इंग्लिश को हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन फिर भी आप देखते हो कि आज भी डिबेट्स वगैरह जो होती हैं इंग्लिश में होती हैं ज्यादातर। Many non Hindi speaking states demanded that the use of English continue.
ठीक है, in Tamil Nadu this movement took a violent form. अब क्या हुआ देखो, तमिलनाडु की कहानी है, the central government responded by the agreeing to continue use of English along with the Hindi for the official purpose. मतलब यहाँ पे हुआ क्या, पहले 1965 में डिसाइड किया गया कि हम इंग्लिश को अब इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ पर जो अदर स्टेट्स थी उन्होंने बोला कि दिक्कत होगी भाई ऐसे कि तुम सिर्फ हिंदी को इस्तेमाल करोगे तो दिक्कत होगी, है ना। तो यहाँ पर होता है ना कॉमन लैंग्वेज होनी चाहिए जो सबको आए, तो वो इंग्लिश थी उस टाइम पर। तो इंग्लिश को मतलब फिर उन्होंने बोला कि हिंदी के साथ साथ अलॉन्ग विद हिंदी हम इंग्लिश भी इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि इसमें क्या हुआ था बेसिकली, इसमें काफी ज्यादा जो है यहाँ पर विद्रोह हो गया था इस चीज का, है ना। तो यहाँ पर वही वायलेंस हो गया था काफी, तो इस वजह से जो है गवर्नमेंट को यहाँ पे हिंदी के साथ साथ इंग्लिश भी जोड़नी पड़ी basically. Promotion of Hindi continue to be the official policy of the government of India. Promotion does not mean that the central government can impose Hindi on on state where the people speak different language. मतलब जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है वो प्रमोट कर सकती है हिंदी को, लेकिन प्रमोट करने का मतलब ये नहीं है कि जो स्टेट की जो लैंग्वेजेस हैं, है ना, उनको जो है यहाँ पर इग्नोर किया जाएगा स्टेट और या फिर थोपा जाएगा, नहीं, वो नहीं किया जा सकता। स्टेट्स की अपनी अलग अलग लैंग्वेजेस हैं, जैसे आप देखते हो ना साउथ में जाओगे तो बहुत सारी लड़ाइयाँ हो जाती हैं वहाँ पे, बहुत सारी वीडियोस भी आते होंगे, देखते होंगे, वहाँ पे ऑटो रिक्शा वाले होते हैं, बोलते हैं speak Malayalam, speak Kannada, speak Tamil. अब ये आती नहीं है तो कहाँ से बोले, है ना, इंग्लिश बोलोगे तो इंग्लिश में बात नहीं करते हो। तो ये सारी जो चीज़ें काफ़ी देखने को मिलती हैं, तो लोग लैंग्वेज को लेकर काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव हो जाते हैं अपने, है ना। चलिए, है ना, तो यहाँ पर फिर क्या हो जाता है इनकेस अगर ये सिचुएशन ठीक से नहीं होती ना, जैसे हम सिर्फ एक ही ऑफिशियल लैंग्वेज, एक ही नेशनल लैंग्वेज कर देते, तो भाई ये जो हाल श्रीलंका में हुआ था वही हो जाता। तमिल स्पीकिंग पॉपुलेशन थी, सिन्हाला थी, उनकी गवर्नमेंट ने सारी फैसिलिटीज किसको दी, सिन्हाला स्पीकिंग पॉपुलेशन को, तो गलत हुआ ना, फिर क्या हुआ, सिविल वॉर हो गया। तो इंडिया में भी काइंड ऑफ एक ऐसी ही सिचुएशन आ सकती थी, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं सेंट्रल और स्टेट रिलेशंस के बारे में, है ना, जो कि जरूरत होना बहुत स्ट्रांग होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और ये किस पे टिके होते हैं भाई, बेस किस पे होता है इसका, तो ट्रस्ट पे, भाई ट्रस्ट करना पड़ेगा, है ना। तो how the constitution constitutional arrangement for the sharing powers work in reality depends to the large extent on how the ruling party and leaders follow these arrangement. तो भाई सबसे ज्यादा डिपेंड किस पे करता है भाई, ये जो सरकारें चल रही हैं तो ये कौन चलाती हैं, तो कोई ना कोई रूलिंग पार्टी चलाती है, कोई ना कोई पार्टी चला रही है भाई, है ना, बीजेपी, कांग्रेस, आप, जनता दल, अलग अलग पार्टीज हैं। तो भाई ये डिपेंड किस पे करता है, तो वो रूलिंग पार्टी पे डिपेंड करता है बेसिकली, है ना, कि वो कितना जो है ये जो अरेंजमेंट्स वगैरह किए हैं उनको कितना जो है यहाँ पर अप्लाई किया जा रहा है। For a long time the same party ruled both the central and in the most of the states. पहले क्या था भाई, पहले की हम बात करें जब हमारा इंडिया आजादी हुआ था तो सेंट्रल और स्टेट्स में प्रॉब्लम क्या थी, सेंट्रल और स्टेट्स में दोनों जगह एक ही गवर्नमेंट थी, जैसे हम बात करें कांग्रेस की, ठीक है ना। फिर बाद में क्या हुआ, when the ruling party at the state level was different, the party that ruled at the central level try to undermine the power of the state. अब होता क्या था, दिक्कत ये आती थी कि देखो सेंट्रल में अब जब कोई भी जगह पर, है ना, स्टेट में अलग गवर्नमेंट है और सेंट्रल में अलग गवर्नमेंट है, तो यहाँ पे क्या करती थी, यहाँ पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट होती थी ना वो स्टेट गवर्नमेंट को जो है अंडरमाइन करने की कोशिश करती थी। अब जैसे खुद की गवर्नमेंट है, for example BJP government centre में है, यूपी में भी है, तो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एक ही लोग हैं वो, है ना, उन्हीं की पार्टी के लोग हैं। लेकिन दिक्कत कब होती थी, दिक्कत तब होती थी जब सेंट्रल में अलग गवर्नमेंट है, स्टेट में अलग गवर्नमेंट है, तो उन दोनों के बीच में क्लैश ज्यादातर हुआ करते थे, ठीक है।
The central government would often misuse the constitution to dismiss the state government that were controlled by the rival parties. Basically यहाँ पे क्या होता था, फिर यहाँ पे ये भी देखा जाता था कई बार जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपनी पावर्स का मिसयूज भी कर रही है, क्योंकि मैंने बताया आपको कि कुछ मामलों में सेंटर के पास जो है ज्यादा ताकत है, है ना। तो इस केस में होता क्या था कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो मिसयूज भी करती थी अपने पावर्स का, क्या करने के लिए, जो भाई राइवलरी जो पार्टीज है उनकी सरकार जो है स्टेट में उनको अपोज करने के लिए या फिर उनको बात ना मान, मतलब होता है ना कि जैसे हमारी पार्टी नहीं है तो हम इनकी बात क्यों सुनेंगे, तो अपने पावर्स का गलत इस्तेमाल कर लिया। So after 1990 we see the rise of regional political parties in many states. हुआ क्या, 1990 के बाद ये सिनेरियो थोड़ा सा बदलता हुआ दिखाई दिया। 1990s के बाद हुआ एक बहुत सारी जो रीजनल पार्टीज थी वो आने लगी और वो अपनी सरकार बनाने लगी। तो मतलब फिर हुआ क्या, फिर अभी तक जो मेजोरिटी थी वो ये थी कि ज्यादातर स्टेट्स में सेमी गवर्नमेंट है, स्टेट और सेंटर में। लेकिन अब थोड़ा सिनेरियो चेंज हो गया कि स्टेट्स में अलग गवर्नमेंट है, सेंटर में अलग गवर्नमेंट है। So this was also beginning to the era of coalition government at the centre. फिर यहाँ से क्या शुरू हुआ, यहाँ पे शुरू होता है भाई कोalition गवर्नमेंट, गठबंधन वाली सरकार, मतलब बहुत सारी पार्टियाँ जो होती हैं वो मिलकर एक सरकार को फॉर्म कर लेती हैं। So this led to a new culture of power sharing and respect the autonomy of the state government. अब इससे क्या होता है भाई, इससे होता यह है कि यहाँ पर एक और एक नई फॉर्म ऑफ पावर शेयरिंग देखने को मिलती है। जब अलग-अलग पार्टी के लोग आएँगे, मिलेंगे, साथ मिलेंगे, तो यहाँ पर वो अलग-अलग लोगों को रिप्रेजेंट भी करेंगे, उनकी बात भी माननी पड़ेगी भाई, है ना। तो इसमें क्या होगा, इससे होगा ये कि भैया जो पार्टी है जो अपनी पावर का सिर्फ इकलौती पार्टी जो अपने पावर का मिसयूज कर रही है वो क्या करेगी भाई, वो मिसयूज नहीं कर पाएगी। जैसे मानिए चलो आ, किसी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली तो क्या होगा भाई, वो कोalition गवर्नमेंट देखेगा, और कोalition गवर्नमेंट में जब पूरा कोalition होता है तो वो हर एक तबके के इंसान को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो इससे क्या होता है, इससे जो है मिसयूज नहीं होती पावर्स का, मिसयूज नहीं होता पावर्स का, ठीक है। तो आज मेजोरिटी जज, major a major judgment of the Supreme Court that made it difficult for the central government to dismiss state government in an arbitrary manner. Basically arbitrary का मतलब क्या होता है, मनमाने ढंग से, है ना। तो यहाँ पर जो ज्यादा जो जजमेंट आते हैं, है ना, the a major judgment of the Supreme Court that made it difficult for the central government to dismiss the state government in an arbitrary manner. तो ऐसा नहीं होगा मतलब कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट होगी वो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट को क्या करेगी भाई, <clears throat> डिसमिस कर देगी, ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि अब बहुत सारी रीजनल गवर्नमेंट आ गई है, रीजनल सरकार, रीजनल गवर्नमेंट आ गई है, इस वजह से जो यहाँ पर क्या नहीं हो सकता भाई, यहाँ पर जो है आप बोल सकते हो कि एक तरह का जो पहले डिसमिस कर दिया करते थे ना, जो भी उनकी पावर्स है वो अब नहीं हो सकता, है ना। तो यहाँ पर भाई देखो वही बोला है कि major judgment of the Supreme Court, है ना, that made it difficult for the central government. यहाँ पे जो बहुत सारे जो जजमेंट आए हैं किसके, सुप्रीम कोर्ट के। देखो सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, एपेक्स होता है वैसे, है ना। कोई भी प्रॉब्लम होगी तो स्टेट गवर्नमेंट कहां जाएगी, सुप्रीम कोर्ट के पास। तो यहाँ पे बहुत सारे जजमेंट आए हैं ना, जजमेंट किसके, सुप्रीम कोर्ट के। तो उसने जो है यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए थोड़ा सा मुश्किल कर दिया है कि वो क्या नहीं कर सकते, अपनी पावर्स का जो आर्बिट्रेरी ढंग से, मनमाने ढंग से जो इस्तेमाल नहीं कर सकते या फिर डिसमिस नहीं कर सकते। तो ये सारी जो चीजें आप आई होप क्लियर होगी होंगी। अब भाई बात कर लेते हैं डिसेंट्रलाइजेशन की। डिसेंट्रलाइजेशन होता क्या है भाई, ऑलरेडी हम पूरा कहानी किसकी पढ़ रहे हैं, डिसेंट्रलाइजेशन की ही पढ़ रहे हैं, है ना। विकेंद्रीकरण से हिंदी में बोलते हैं कि भाई यहाँ पे हम पावर जो है किसी एक इंसान के हाथ में नहीं दे रहे, है ना। एक जो इंसान है वो क्या कर रहा है भाई, वो अपने पास जो है अलग अलग हाथ में दे रहा है। जैसे आपने देखा होगा ना, बहुत सारे लोग जो है बिजनेस खोल लेते हैं, पहले धंधा शुरू करते हैं, छोटा धंधा होता है, फिर वो धीरे धीरे बड़ा होने लगता है, एक्सपेंड होने लगता है, अलग अलग जगह पे फैल जाता है वो। फिर क्या करते हैं, वो अपने अंदर में तीन चार बंदे रखते हैं, है ना, और उन्हें कुछ पावर्स दे देते हैं, वो अपने अंदर में दो तीन लौंडे रखते हैं। तो ये क्या होता है, डिसेंट्रलाइजेशन तो है ना कि भाई कोई एक इंसान जो है पावर्स को नहीं संभाल सकता या फिर उसका वो मिसयूज भी कर सकता है। तो सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि भाई उसका डिसेंट्रलाइजेशन कर दो, सबको जो है थोड़ी थोड़ी ताकत दे दो। तो हमारे भारत में भी तो यही है कि सबके पास कुछ ना कुछ पावर्स हैं, है ना, अलग अलग यूनिट्स में जो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स जो हैं उनके पास में भी ताकत होती है। जैसे हम बात करें एग्जीक्यूटिव जो होते हैं, एग्जीक्यूटिव अब कौन है जो लॉज को अप्लाई करते हैं। तो भैया जैसे हमारी जो गवर्नमेंट है वो एग्जीक्यूटिव है, है ना। लेकिन हम बात करें जो आईएएस ऑफिसर्स होते हैं, आईपीएस ऑफिसर्स होते हैं, ये भी तो क्या है, काइंड ऑफ एक एग्जीक्यूटिव है, परमानेंट एग्जीक्यूटिव है। सरकार तो बदलती रहती है, तो बदलते नहीं है, तो इनके पास भी तो पावर्स है ना कि जब वो जिले में आएंगे, वहां पे आएंगे तो वहां की जो पूरा एडमिनिस्ट्रेशन है वो देखेंगे, ठीक है ना। तो डिसेंट्रलाइजेशन जो है बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो आप vast country like India can not be run only through the this two tiers, ठीक है ना। So many of these states are internally very diverse, there is thus need for the power sharing within the states. भैया ये बात हो रही है किसकी, लोकल गवर्नमेंट की। So thus result the third tier government which is called local government. But what is decentralisation? तो यहाँ पे मेन क्वेश्चन आता है कि what do you mean by decentralisation. तो देखो, when power is taken away from the central government and state government and एक मिनट एक मिनट थोड़ा सा रुक जाओ, हाँ, एंड एंड गिव, हाँ, when power is taken from the central and state government and given to the local government, it's called decentralisation. वैसे प्रॉपर डेफिनेशन ये नहीं होती, डिसेंट्रलाइजेशन का मतलब ही वैसे देखोगे तो होता है पावर, डिवीजन ऑफ पावर। तो यहाँ पर हमने क्या किया बेसिकली, यहाँ पर हमने पावर्स को डिवाइड किया है। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पावर्स थी, स्टेट के पास पावर्स थी, हमने एक तीसरा टायर बना दिया स्टेट लोकल गवर्नमेंट का, है ना। There are large number of problems and uh, issues which are best settled at the local level. It is possible for the people to directly participate in the decision making habit of the democratic participant. अब सुनो यहाँ पे होता है क्या, देखो लोकल गवर्नमेंट जो होता है, अब जैसे uh, तुम्हारे घर के सामने सड़क टूट जाती है, अब तुम किसको फोन करोगे, सीधा योगी आदित्यनाथ को फोन करोगे, है ना। तो देखो लोकल के लोग जो होते हैं वो अपनी लोकल की चीजें ज्यादा जानते हैं, बेहतर तरीके से जानते हैं। तो इस केस में लोकल गवर्नमेंट को बनाना जो है बहुत ज्यादा जरूरी था, है ना। तो जैसे आपके गांव में प्रधानी के इलेक्शन होते हैं, शहरों की हम बात करें म्यूनसिपैलिटीज के इलेक्शन होते हैं, वार्ड में आपके जो अलग अलग वार्ड्स होते हैं वहां से लोग चुन कर जाते हैं, है ना। फिर वो अपने जो उनकी जुरिडिक्शन में एरिया आता है उसमें जो है डेवलपमेंट का काम करवाते हैं। तो ये लोकल लेवल हो गया बेसिकली, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें जो है आपको क्लियर होनी चाहिए। The need for decentralisation was recognised in the constitution. Panchayat in village and municipalities in urban areas were set up in all the states. तो ये सब हुआ। पंचायत विलेज की हम बात करें, पंचायत ग्राम पंचायत वगैरह, प्रधानी के जो इलेक्शन होते हैं, है ना, जो बीडीएस के इलेक्शन जो होते हैं, ये सारी जो चीजें होती हैं बेसिकली गांव में होती है। म्यूनसिपैलिटीज की हम बात करें, ठीक है, शहरों में म्यूनसिपैलिटीज होती हैं, इनकी हम बात कर लेते हैं। तो ये सब जो अर्बन एरियाज में होते हैं, तो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो अमेंडमेंट हुआ था, directly under the control of the state government, election to be to these local government were not held regularly. Local government did not have any powers और रिसोर्सेज ऑफ their own. पहले क्या था भाई, पहले जो है यहाँ पर जो अब रेगुलर इलेक्शंस होते हैं ना, पहले ऐसे नहीं होते थे, स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर होता था, ठीक है ना। और यहाँ पर एक बात और थी कि यहाँ पर लोकल गवर्नमेंट के पास कोई भी पावर्स नहीं थी, इन्हें जो है पूरी तरह से जो है स्टेट के ऊपर ही जो है डिपेंडेंट रहना पड़ता था। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में जो अमेंडमेंट हुआ, है ना। तो देखो यहाँ पे 1992 में जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता है और, अ, नाउ इट इज, अ, हाँ थोड़ा सा पीछे चलते हैं, हाँ यहाँ पे देख लिया हमने, हाँ ये तो देख लिया हमने पूरा, हाँ चलिए ठीक है। 1992 में जो है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता है, अमेंडमेंट कौन सा होगा ये आप कमेंट करके बताओगे मेरे को, है ना। Now it is constitutionally mandatory to hold regular election to the local bodies, local government bodies. Seats are reserved in the elect, uh, elected bodies and executive head of the these institution, uh, for the scheduled class and scheduled tribe and other backward classes. तो बेसिकली यहाँ पर सीट्स भी रिजर्व की गई है। मैंने सब कुछ बता दिया आपको कि लोकल में रेगुलरली अब क्या होंगे, जब से अमेंडमेंट हुआ अब रेगुलरली जो है जो स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है इलेक्शन करवाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर जो बैकवर्ड क्लासेस से जो लोग आते हैं उनके लिए सीट्स जो है वो रिजर्व होंगी, प्लस वन थर्ड सीट्स, अ, वुमेन के लिए रिजर्व होंगी, ठीक है। चलिए एटलीस्ट वन थर्ड ये मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको। हाँ, and independent institution called state election commission, ये ऑलरेडी बता दिया मैंने, अपॉइंट होगा। The state government are required to share some power and revenue with the local government. भाई यहाँ पर पावर्स प्लस रेवेन्यू, उनके भी कुछ रेवेन्यू के सोर्सेज होंगे, वो जो है स्टेट को शेयर करना पड़ेगा डेवलपमेंट के लिए, ठीक है ना। चलिए अब जैसे हम बात कर लेते हैं, देखो हम बात करें पंचायती राज की, पंचायती राज सिस्टम जो था, है ना, तो यहाँ पर जिला परिषद, ब्लॉक और पंचायत समिति और ग्राम पंचायत। ग्राम सभा की हम बात करें, ग्राम सभा क्या होते हैं, तो 1880 प्लस जो पीपल जो होते हैं उन्हें ग्राम सभा का पार्ट होते हैं, वो एक्चुअली वोट करते हैं, है ना, और वो ग्राम पंचायत को, अ, चुन, अ, चुनते हैं, है ना। बहुत सारी ग्राम पंचायत जो है यहाँ पर, अ, मिला के क्या बनती है, ग्राम समिति बनाती है, है ना, और ये जो है किसको बनाते हैं, जिला परिषद को बनाते हैं। तो ये ऐसे जो है यहाँ पर च-, काम चलता है। अगर हम बात करें किसकी, अगर हम बात करें अर्बन एरियाज की, तो यहाँ पर कौन होते हैं, यहाँ पर म्युनिसिपैलिटीज होते हैं और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो होते हैं, है ना। म्युनिसिपैलिटीज की हम बात करें तो यहाँ पर म्युनिसिपैलिटीज का कौन होता है भाई, चेयरपर्सन होता है, इलेक्ट हो जाता है। और हम बात करें म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का, तो यहाँ पर मेयर होता है। आपके इलाके से, आपके शहर में जो इलाके होते हैं जैसे block C, block E, sector 43, यहाँ पे जो है मेयर चुनकर जाता है। तो यहाँ पर ऐसे करके जो है डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है ना। चलिए अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, problem faced by the local bodies. तो election are held regularly and the, uh, enthusiastically Gram Sabha are not held regularly. एक मिनट, ये सारा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये तो हो गया काफी, बाकी हाँ यही सही था, यहीं तक था, ठीक है, यहीं तक था चैप्टर आपका, यहीं तक था, काफी पढ़ लिया हमने ऑलरेडी, बस इतना ही जो है काइंड ऑफ आपका एग्जाम में आएगा, इससे ज़्यादा कुछ आ नहीं सकता आपके एग्जाम में, ठीक है ना। तो चैप्टर जो हमारा फिनिश हो गया, आई होप आपको सारी जो चीज़ें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। अ, तो ये है सिस्टम federalism का बेसिकली हमारी कंट्री में, और काफ़ी एफिशिएंटली चल भी रहा है ये, और आगे काफ़ी सारे चेंजेस भी हो रहे हैं। अब जैसे आप देखोगे अभी बिल पास हुआ है, है ना, बिल कौन सा पास हुआ है कि विमेंस को राइट मिलेंगे, अब उनके लिए सीट्स रिजर्व होंगी कहाँ पर भाई, लोकसभा राज्यसभा में भी। अब तक ऐसा नहीं था, अब तक सिर्फ लोकल लेवल पे था, अब ये जो सेंट्रल लेवल पे भी आ रहा है, है ना। जो हमारे चुनाव होंगे, चुनाव होते हैं ना राज्यसभा लोकसभा के, इसमें जो सीट्स रिजर्व होंगी वो कुछ वुमेन्स के लिए भी होंगी। तो भाई आप कुछ कमेंट करके बताओ अपना, और आई होप आपको चा-, सारा जो चैप्टर है बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।